हेलो दोस्तों, आप सबका मैं स्वागत करता हूं Elliott wave Nifty YouTube channel पर। इस वीडियो पे हम देखेंगे HDFC asset management company यानी कि HDFC AMC के बारे में। इसका हम mostly weekly and daily time frame पे डिस्कशन करेंगे इस वीडियो पर, क्योंकि मुझे लग रहा है इसका ये बड़ा वाला टाइम फ्रेम पे एक बहुत ही अच्छा खासा मौका बनते हुए जा रहे हैं, जिसके बाद ये स्टॉक शायद डबल या ट्रिपल भी हो सकते हैं। तो इसीलिए इस वीडियो पे आज HDFC AMC के बारे में हम एक डिटेल डिस्कशन करेंगे कि कहाँ से हो सकते हैं इसका एंट्री, कहाँ से हो सकते हैं इसका stop loss एंड उसके बाद कहाँ हो सकते हैं इसका मोस्ट पॉसिबल टारगेट। और ये सब कुछ आज हम देखेंगे with the help of Elliott wave theory and Fibonacci. तो जो दोस्तों हमारे साथ नए जुड़े हैं, पहले उन लोगों के लिए मैं दिखा देना चाहूंगा Elliott Wave theory होता क्या है। Normally as per Elliott wave theory market ऐसे वन टू थ्री फोर फाइव ऐसे पांच सब वेव पे आगे बढ़ते हैं, जिसके अंदर first wave, third wave and fifth wave होते हैं आपका मेन ट्रेंड, एंड उसका उल्टी तरफ ये second wave and fourth wave होते हैं आपका एक प्रॉफिट बुकिंग जोन। इस मेन ट्रेंड के अंदर नॉर्मली पांच सब वेव्स रहते हैं, लेकिन उल्टी तरफ ये प्रॉफिट बुकिंग जोन्स के अंदर नॉर्मली तीन सब वेव रहते हैं, जिसका हम नाम दे देते हैं ए बी एंड सी। और अगर मार्केट बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड कर रहे हैं, यानी कि A B C A B C लगातार चल रहे हैं, तो इस ए बी सी को हम नाम दे देते हैं, पहला ए बी सी मिलाकर डब्ल्यू, फिर ए बी सी मिलाकर एक्स, फिर ए बी सी मिलाकर वाई, ऐसे ही कुछ हम नाम दे देते हैं। बाकी कुछ रूल्स एंड गाइडलाइंस मैं इधर लिख दिया हूँ, आप लोग काइंडली पढ़ सकते हैं। तो अभी चलिए हमारा मेन चार्ट पे फिर से चलते हैं। तो अभी हम चले आए हैं HDFC asset management का वीकली टाइम फ्रेम पर। इधर जो हमको दिख रहा है कि नॉर्मली जैसे कि मैंने दिखाया अभी पांच सालों पे मार्केट आगे बढ़ते हैं, तो ये आपका one two three four five हो गया। और ये आपका मेन ट्रेंड जो है ये first wave, third wave and fifth wave, इसके अंदर नॉर्मली पांच सब वेव्स रहते हैं। तो इसीलिए ये थर्ड वेव के भीतर ये जो रेड कलर से मैंने मार्क कर दिया और पांच सब wave one two three four and five. इधर नॉर्मली जो होते हैं ये जो फर्स्ट वेव होते हैं, चाहे ये रेड कलर का ये छोटा वाला हो या फिर ये बड़ा वाला हो, ये फर्स्ट वेव से ये वाला जो थर्ड वेव होते हैं नॉर्मली one point six one eight percent का रेशियो पे रहते हैं। तो इस जगह पे ये थर्ड वेव जो है वेव वन का one point six one eight times हो गया, इसीलिए मैंने इस जगह को थर्ड वेव मार्क किए हैं। तो ये अगर आपका थर्ड वेव है, उसके बाद ये जो फोर्थ वेव होगा वो एक्चुअली इधर तक हुआ है, एंड then fifth wave जो होते हैं ये नॉर्मली होते हैं वेव जीरो से वेव थ्री का zero point six one eight percent और उसके बाद ये वन हंड्रेड परसेंट के आसपास। तो इस जगह तक अगर मार्केट आ गए तो इसीलिए ये जो रेड कलर से मैं इसको one two three four five mark कर दिया है। तो ये पांच सब वेव पे आपका हो गया ये वाला बड़ा वाला थर्ड वेव, ओके। और ये ब्लैक कलर का जो बड़ा वाला one two three four five मिलाकर जो नॉर्मली होना चाहिए ये हो गया आपका एक बहुत बड़ा वाला वेव वन। अब वेव वन के बाद जो बनते हैं उसका नाम है वेव टू। वेव टू जो होते हैं नॉर्मली उसके अंदर कितना सब वेव रहते हैं, तीन सब वेव। ये अगर वन है तो टू के अंदर ए बी सी ऐसा रहते हैं, बट कभी कभी मार्केट जो है इतना आसान नहीं होता। तो ये अगर आपका ए बी सी हो गया तो ये ए बी सी मिलाकर आपका हो गया ए डब्ल्यू, इधर ये टू खत्म नहीं हुआ। तो उसके बाद ये जो है ये एक एक्स हो गया। एक्स के अंदर एक्चुअली एक कॉम्प्लिकेटेड पैटर्न आया है, kind of W X Y X Z, जो मतलब बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड चीज है, इसलिए मैं इसको डिस्कशन नहीं कर रहा हूँ। बट ये हो गया आपका एक एक्स एंड then जो है ये वाई वेव के लिए मार्केट कुछ इस तरीके से नीचे चला गया।
तो मोटा मोटा ये जो है ये आपका एक एबीसी का कॉम्प्लेक्स फॉर्म यानी कि डब्ल्यू एक्स वाई बन गया। तो डब्ल्यू एक्स वाई मिलाकर इधर ही टू खत्म हो गए हैं जो मुझे लग रहे हैं। तो ये अगर आपका वन है टू है, तो जैसे कि मैं इधर रेड कलर का ये जो थर्ड वेव को दिखा है, ये वेव वन का 1.618 परसेंटेज का रेशियो पे रह रहे हैं। तो इधर भी सेम चीज हो सकते हैं कि ये अगर वन है, ये टू है, इसके बाद थर्ड वेव जो होगा ये नॉर्मली ये जो वेव वन का हाई पॉइंट है इससे भी ऊपर ये जाते ही है और इसके बाद नेक्स्ट इसका टारगेट होते हैं ये 1.618 टाइम्स का टारगेट। तो चलिए देखते हैं कि इसका टारगेट कहां तक हो सकते हैं। तो ये 1 से 2 तक हमने मिला दिया, तो इसके बाद थर्ड वेव जो होगा इसका नॉर्मली 161% का जो टारगेट है ये है लगभग 5887.10 के आसपास, जो एक्चुअली बहुत ही अपसाइड पे है। तो पहले से हम इतना बड़ा टारगेट को सिर्फ एक टारगेट ना मानकर इसको भी हम कुछ डिवाइड करेंगे ताकि हमको प्रॉफिट बुकिंग का भी मौका मिले, क्योंकि इधर से मार्केट शार्पली ऐसा नहीं जाएगा, राइट, इधर से ऐसा ऐसा करके जाएगा। तो इसीलिए इसको मैं दो तीन पार्ट पे डिवाइड करना चाहूंगा। तो ये फर्स्ट टारगेट होगा ये 100% का लेवल यानी कि 4284 एंड सेकंड टारगेट होगा 1.618 का जो लेवल है जो एक्चुअली 5887 यानी कि 5900 के आसपास तक है। और उसके लिए हमको stop loss भी देखना चाहिए कि stop loss कहाँ हो सकते हैं। stop loss के लिए मैं दो वे पे दिखाना चाहूंगा। पहला है ये जो डब्ल्यू एक्स वाई होते हैं ये नॉर्मली आपस में 100% का रिलेशन पे रहते हैं। तो ये वाला जो जगह और ये वाला जगह को अगर हम जोड़ देंगे तो ये वाई वेव एक्चुअली जो होना चाहिए था ये है 1483, जिसके पास ये 100% का लेवल है। तो इस हिसाब से मार्केट ने एग्जैक्टली इस जगह तक नहीं आया, तो किसी कारण ये वाला जो stop loss अगर हिट भी हो गया तो उसके बाद भी मार्केट अगर थोड़ा सा नीचे भी आ गया, लेकिन उसके बाद भी हमारा जो टारगेट है वो बरकरार रहेगा कि इसके बाद भी मार्केट अपसाइड पे जा सकते हैं। और अगर किसी कारण ये वाला जो लो इसने बनाया था जिसके बाद से ये वाला वेव वन एक्चुअली ये स्टार्ट हुआ था, ये लो अगर किसी कारण टूट गया then जाकर ये वाला जो पॉसिबिलिटी अभी हम डिस्कशन कर रहे हैं इतना बड़ा टारगेट ये और नहीं रहेगा। तो ये वाला जो लो जो इधर इसने बनाया है ये होगा आपका first target for stop loss, और ये वाला जो 100% का लेवल है जो 1483 के आसपास है ये होगा आपका ideal stop loss. Okay, but इसके बाद भी मार्केट अगर ऐसा गया या फिर थोड़ा सा ऐसा करके भी गया तब भी ये HDFC AMC valid होगा। लेकिन इसने किसी कारण अगर ये वाला जो लाइन मैंने अभी खींचा है जो एक्चुअली 1255 या 1250 के आसपास है यानी कि 1250 के आसपास है, अगर ये वाला लाइन को इसने तोड़ के नीचे चला गया थोड़ा सा भी तो ये वाला जो पॉसिबिलिटी हम डिस्कशन कर रहे हैं ये काउंटिंग गलत हो जाएगा। तो फिलहाल हम ये वाला जो पॉइंट है इसको एक stop loss मान के इधर से एक टारगेट ले सकते हैं कि मार्केट अपसाइड पे जाएगा। और बहुत सारे लोग इधर से ये बड़ा वाला कैंडल के बाद ही बाई करने लगते हैं क्योंकि उनको लगता है कि मार्केट अभी डायरेक्टली ऐसा जाएगा। नहीं, मार्केट ऐसा नहीं चलता।
As per Elliott wave theory market wave पे चलते हैं। ओके, ये कुछ इस तरीके से one two three four five करके मार्केट जाएगा, फिर मार्केट ऐसे डाउन आएगा, फिर अप साइड पे जाने का प्रयास करेगा। तो ये वाला जो जगह होगा उसको हमको लेना है। तो मैं आप लोगों को ये बोलूंगा कि बहुत सारे लोग जो इधर ही शायद फियर ऑफ मिसिंग आउट यानी कि फोमो के कारण इधर ही जंप कर देंगे और इधर ही बाई करेंगे और इतना बड़ा stop loss रखने का प्रयास करेंगे, ये सही अप्रोच नहीं है। एक्चुअली जो एक प्रो ट्रेडर होते हैं वो क्या करेंगे, हमेशा अपॉर्चुनिटी का तलाश पर रहेंगे, जहां पर ये वाला एक अपॉर्चुनिटी मार्केट नीचे आया, देन अगेन मार्केट फिर से अपसाइड पे जाने का प्रयास कर रहे हैं, तब जाकर वो इतना छोटा सा stop loss लेकर ही बाई करेंगे। जो आइडियल stop loss जो बहुत ही बड़ा है इधर, उतना बड़ा stop loss के लिए वो अपेक्षा नहीं करेंगे। तो आप लोगों को भी मैं यही बोलूंगा कि ये वीकली टाइम फ्रेम से ना देख के इसके बाद इसका डेली टाइम फ्रेम या फिर हो सके तो इसका आवरली टाइम फ्रेम पे जाइए और इतना छोटा वाला जब एक ए बी सी दिखेगा जहां पर ए और सी आपस में प्राइस वाइज बराबर होते हैं और टाइम वाइज भी, तो उस जगह पे ए बी सी अगर खत्म होने के बाद किसी कारण ये ऊपर जा रहे हैं तब जाकर इधर आप बाई करने का प्रयास कीजिए। तो उम्मीद कर रहा हूँ कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आए होंगे और अगर किसी कारण कोई भी क्वेरी है तो काइंडली आप लोग कमेंट कीजिए, मैं ओबियसली जितना जल्द हो सके आप लोगों को आंसर देने का प्रयास करूंगा। तो अभी के लिए इतना ही, thank you and good bye.